So hello everyone, welcome to the lecture number fifth of GK one liner series जो हम लोग कर रहे हैं अपने SSC CGL and other exam, CHSL, CPO, MTS, STENO, जितना भी एग्जाम्स होता है एसएससी का, रोज़ रोज़ मुझे वही सेम चीज़ बतानी पड़ती है कि सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और अभी I think सभी लोग, जितने लोग सीरियस हैं वो स्टेबल हो चुके हैं, है ना। जो छोड़ के जाने वाले थे वो जा चुके हैं, लेकिन वो तो खैर मुझे पहले ही पता था कि सबके बस की बात नहीं होती है हर चीज़ करना, और कुछ लोगों को हो सकता है कुछ और भी रीजंस हो, लेकिन ये है कि भाई जितने लोग अब रेगुलर हैं वो रेगुलर रहें, कंसिस्टेंसी बना के रखें। कितने दिनों तक? दो हफ्तों तक तो एटलीस्ट कंसिस्टेंसी बना के रखें ही, अगर आपको थोड़े ढंग के रिजल्ट्स देखने हैं तो। और रिवीजन वगैरह पे फोकस रखें, अच्छा नोट्स बनाते रहें, और संडे को हम लोग टेस्ट तो करेंगे ही। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे, what is the chemical name of table salt? नमक का रासायनिक नाम क्या है? अब ये क्वेश्चन भी आया था आपके अभी रिसेंट एसएससी एग्जाम्स में। तो chemical name of table salt आपको ही पता है क्या है, सोडियम क्लोराइड, NaCl। अब इससे क्या-क्या क्वेश्चंस और बन सकते हैं। सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए जो सी वाटर होता है, समुद्र का जो पानी होता है, उसमें सबसे ज़्यादा जो सॉल्ट पाया जाता है वो NaCl पाया जाता है। इसके बाद सेकंड नंबर पे सबसे ज़्यादा कौन सा सॉल्ट पाया जाता है, तो याद रखिएगा मैग्नीशियम क्लोराइड पाया जाता है। एक बार क्वेश्चन ये पूछा गया था, गांधी जी ने गांधी जी ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट यानी सविनय अवज्ञा आंदोलन में, या फिर हाँ इसी में ऐसे पूछा गया था, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में कौन सा इनमें से कंपाउंड यूज़ किया था, ऐसे करके क्वेश्चन पूछा था। तो आंसर क्या था, NaCl। क्यों? क्योंकि उन्होंने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट किया था with the salt satyagraha by violating the salt law. जो सॉल्ट लॉ बनाया था ब्रिटिशर्स ने, उसको वॉयलेट करके इन्होंने जो है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की शुरुआत की थी गांधी जी ने। तो यहाँ पे जो कंपाउंड था वो NaCl। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको और पता होना चाहिए, जैसे कि जो एक्वस फॉर्म होता है NaCl का, NaCl का जो एक्वस फॉर्म, एक्वस फॉर्म का मतलब क्या होता है, जिसमें थोड़ा बहुत पानी होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं ब्राइन। और ये जो ब्राइन है ना, बहुत सारे प्रोसेसेस में यूज़ की जाती है। जैसे इस ब्राइन को हम यूज़ करते हैं क्लोरीन बनाने के लिए in the chlor alkali process. एक होता है क्लोर एल्कली प्रोसेस जिसमें हम क्लोरीन बनाते हैं, और वो उसके लिए हमें ब्राइन का यूज़ करना पड़ता है। ब्राइन होता है एक्वस NaCl। अब ये जो क्लोरीन हमें मिलती है, इससे हम काफ़ी सारे कंपाउंड्स बनाते हैं, जैसे कि ब्लीचिंग पाउडर बनाते हैं। ब्लीचिंग पाउडर क्या होता है? ब्लीचिंग पाउडर याद रखिएगा CaOCl2, और इसका नाम क्या हो जाएगा, कैल्शियम हाइपोक्लोराइट। याद रखिएगा क्या, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड ड नहीं होगा, ट होगा, कैल्शियम हाइपोक्लोराइट। इसका यूज़ कहाँ कहाँ पे करते हैं, तो याद रखिएगा it is used as a disinfectant agent, ठीक है, डिसइनफेक्टेंट एजेंट। इसको वाटर वगैरह को प्योरीफाई करने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है, वाटर वगैरह को प्योरीफाई करने के लिए। और साथ ही साथ इसको हम टेक्सटाइल इंडस्ट्री में भी एज अ डिसइनफेक्टेंट यूज़ करते हैं, टेक्सटाइल इंडस्ट्री में। साथ ही साथ याद रखिएगा it is a powerful oxidising agent. यहाँ पे जो ऑक्सीजन आपको दिख रहा है अटैच्ड, उसकी वजह से ये पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह भी बिहेव करता है। अब सोडियम से मुझे कुछ और भी, जैसे मैंने सोडियम क्लोराइड बताया, इसी से ही आपके इससे कंपाउंड्स बनते हैं बेकिंग सोडा और वॉशिंग वॉशिंग सोडा, ठीक है। तो याद रखिएगा इसी से आपके कंपाउंड बनते हैं बेकिंग सोडा और वॉशिंग सोडा। बहुत इंपॉर्टेंट है, इनके यूजेस पूछ लेते हैं आपसे। पहले तो ये पता होना चाहिए बेकिंग सोडा होता क्या है, तो ये होता है N A H C O three, जिसको हम बोलते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है, सोडियम बाई कार्बोनेट बोलते हैं। और इसका हम यूज़ कहाँ पे करते हैं, सबसे पहले इसका हम यूज़ करते हैं एज एन एंटासिड। एंटासिड क्या होते हैं, जो एसिड को न्यूट्रलाइज कर देते हैं उनको एंटासिड बोलते हैं। जब हमारे पेट में एसिडिटी बढ़ जाती है तो हम एंटासिड्स का प्रयोग प्रयोग करते हैं। जैसे कि एक एंटासिड होता है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या है, तो एंटासिड है जिसका फॉर्मूला होता है एम जी ओ एच का होल ट्वाइस। तो जब हम खाना खाते हैं काफ़ी दबा के बिना कंट्रोल के, तो उससे होता क्या, एसिड ज़्यादा रिलीज़ होता है। आपका होमवर्क यही है, कमेंट में बताएंगे कौन सा एसिड हमारे स्टमक में डाइजेशन के दौरान रिलीज़ होता है, तो उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए हम एंटासिड लेते हैं, ठीक है। पहला यूज़ तो ये हो गया। इसको हम सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्विशर के तौर पे भी यूज़ करते हैं। सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्विशर बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि ये लोग रिलेट कर नहीं पाते हैं। लोगों को ये तो पता होता है ठीक है एंटासिड होगा, ठीक है ये आपका बेकिंग पाउडर बनाने के लिए यूज़ किया जाएगा, ठीक है, ये इसको बेकिंग पाउडर बनाने के लिए यूज़ करते हैं, क्योंकि इसमें जो डिज़ोल्व करने के बाद इसमें गैस निकलती है जो है आपकी सी ओ टू, कार्बन डाइऑक्साइड, जिसकी वजह से जो केक वगैरह होता है वो काफ़ी फ्लफ़ी बनता है, ठीक है, मोटा ऐसे फूला हुआ बनता है। और ये सी ओ टू याद रखिएगा, ये गैस जो होती है, this gas turns lime water milky. ये भी कई बार क्वेश्चन आया है कि कौन सी गैस है जो that turns lime water milky, तो carbon dioxide turns lime water milky, ठीक है। और अगर मैं यही ड्राई सी ओ टू कर दूंगा, ठीक है, मतलब सॉरी सॉलिड सी ओ टू कर दूंगा, इसको मैं सॉलिड फॉर्म में सी ओ टू ले लूंगा, तो इसी को नाम, इसी का नाम पड़ जाएगा शुष्क बर्फ या फिर ड्राई आइस, ठीक। अब बात कर लेते हैं वॉशिंग सोडा जी की। तो वॉशिंग सोडा का फॉर्मूला होता है N A two C O three dot ten H two O. ये जो दस हैं ये क्या हैं, वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं दस। शॉर्ट में इसको N A two C O three भी लिख देते हैं, लेकिन एक्चुअल में N A two C O three dot ten H two यानी कि सोडियम कार्बोनेट इसको बोलते हैं शॉर्ट में। इसका हम यूज़ कहाँ पे करते हैं, इसको हम एज अ वाटर को सॉफ्टन करने के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है, सॉफ्टनिंग, ठीक है, वाटर सॉफ्टनर के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है, कपड़े वगैरह धोने के लिए यूज़ करते हैं।
और इसको हम वुड एंड पल्प इंडस्ट्री में भी यूज़ करते हैं, ठीक है, वुड एंड पल्प इंडस्ट्री में भी इसका यूज़ होता है। और साथ ही साथ आपको ये पता होना चाहिए कि आपका सोप क्या होता है, क्योंकि अब ये सोडियम के बाद आई है तो मैं आपको सोप और डिटर्जेंट के बारे में बता देता हूँ, इसको लिख लीजिएगा। Soap are the long chain sodium, sodium और potassium salts of long chain carboxylic acid, इसको ऐसे ही लिखिएगा, सोडियम और potassium salts of long chain carboxylic acid, ये होते हैं आपके। जब कभी कोई क्वेश्चन आएगा तो मैं बता दूंगा आपको रिएक्शन करवा के कैसे बनता है, बट सिंपल में शॉर्ट में बस इतना याद रखना। और डिटर्जेंट क्या होता है तो याद रखना, जो डिटर्जेंट होता है वो होता है सोडियम और potassium salts of long chain sulphonic acid हो जाता है बस डिटर्जेंट में कार्बोक्सिलिक एसिड की जगह। और आखिरी चीज़, आखिरी चीज़ ये है कि बोरैक्स भी आपका सोडियम का ही कंपाउंड होता है, एक borax N A two B four O seven. आपको ये बताना है बोरैक्स को हम कहाँ पे यूज़ करते हैं, N A two B four O seven. Clear है? अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Which of the following was the capital of Vajji Gana during the Mahajanapada period? Mahajanapada काल में वज्जी गण की राजधानी निम्नलिखित में से कौन थी? तो आपको पता है लेटर वैदिक पीरियड के बाद, किसके बाद, जो लेटर वैदिक पीरियड था उसके बाद काफ़ी सारे महाजनपद जो हैं, कितने जनपद टो-, टो-, टोटल महाजनपद सोलह निकल के सामने आते हैं। क्यों सामने आते हैं? बिकॉज लेटर वैदिक पीरियड के आते आते तक आयरन की डिस्कवरी हो चुकी थी। आपको पता है हड़प्पन टाइम में या फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन के टाइम पे आयरन की डिस्कवरी नहीं हुई थी। आयरन की जब डिस्कवरी हो गई, बहुत आसानी से जो पेड़ वेड़ है वो काटे जा सकते थे, तो इन लोगों ने जंगल वंगल क्लियर किए। किन लोगों ने? लेटर वैदिक पीरियड में जो ट्राइब्स थी ना उस समय, जिनको क्या बोला गया, जिनको जन या फिर गण बोला जाता था, ठीक है, इनको गण बोला जाता था या फिर जन भी बोला जाता था। तो ट्राइब्स थी ये, इन ट्राइब्स ने क्या सोचा, हम अपना अपना सेटअप करते हैं, अपना अपना किंगडम बनाते हैं। तो इन लोगों ने सोलह किंगडम्स बनाए महाजनपद पीरियड में, ठीक है। और यहाँ पे ये हैं टोटल आपके सिक्सटीन महाजनपद्स, और ये हैं आपके काशी। और एक चीज़ में ये याद रखिएगा कि ये मतलब कब से कब रूल किए थे, तो ये सिक्स सेंचुरी बीसी, ठीक है, फिर सिक्स हंड्रेड बीसी से स्टार्ट किए थे और थ्री फोर्टी फाइव बीसी तक इनका रूल चला था, ठीक है। तो यहाँ पे ये सोलह महाजनपद है। अब आपको एक चीज़ याद रखनी है कि इसमें इंपॉर्टेंट वाले कौन से हैं, उन्हीं की बस आपको कैपिटल और थोड़ा बहुत उनके रिगार्डिंग जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है वो पता होनी चाहिए। सबसे पहले जो वज्जी और मल्ला हैं ये गण संघ बने थे। गण संघ का मतलब इन सोलह में से जो सबसे थोड़े से पावरफुल, जहाँ पे एक असेंबली क्रिएट की गई थी कि भाई ये असेंबली होगी और ये रूलर को चुनेगी, इस थोड़ा सा टाइप का जो गण संघ है वो वज्जी और मल्ला बने थे। तो वज्जी की कैपिटल है वैशाली और मल्ला की है कुशीनगर। वी से वज, वी से वज्जी, वी से वैशाली और मल्ला कुशीनगर। ऐसे याद रखो कि माल मिल गया, माल मिलते ही खुशी आ गई, ठीक है। तो कुशीनगर मल्ला, और कुशीनगर में आपको पता होना चाहिए ये कुशीनारा है, नॉट कुशीनगर, ठीक है, कुशीनारा। कुशीनगर से आपको ये याद आना चाहिए कि बुद्ध जी, जो गौतम बुद्ध थे हमारे, उनकी डेथ जो हुई थी वो कुशीनगर में हुई थी, है ना।
बात अगर करें बाकी जो आपके इंपॉर्टेंट थे, जो बाद में गण संघ बने या फिर ये सारे सोलह धीरे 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 इनमें क्या हुआ, जो कम पावरफुल थे वो एकदम टूटते गए और जो ज़्यादा पावरफुल थे वो और एमर्ज होते रहे और बाद में सिर्फ चार ही बचे थे। एक तो था आपका मगध, ठीक है, ये आप देख पा रहे होंगे मगध, इसकी कैपिटल क्या थी? राजगिरी। राजगिरी तो आई थिंक बहुत सबको पता होगा, राजगिरी सुना होगा, यहीं पे आपकी फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी, जो पहली बौद्ध संगीति हुई थी वो यहीं पे हुई थी, है ना। तो इस वजह से राजगिरी आपको याद हो जाएगा आसानी से, मगध, और ये one of the most powerful था और बिहार में था, ठीक है, बिहार जो प्रेजेंट डे बिहार है ना, इसी के अराउंड था। दूसरा सबसे पावरफुल फिर एमर्ज हुआ था अवंती, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे अवंती। अवंती की कैपिटल क्या है? उज्जैनी। याद ऐसे कर कैसे करेंगे कि अवंतिका नामक एक लड़की है जो उज्जैन में रहती है, ठीक है, उज्जैनी। और अवंती, अवंती डायनेस्टी के एक one of the most powerful ruler थे, याद रखना, प्रद्योता, ठीक है, प्रद्योता डायनेस्टी ने यहाँ पे रूल किया था। प्रद्योता ये यहाँ के one of the most powerful rulers थे। और एक था आपका कौशल, कौशल कहाँ पे? ये, ठीक है, कौशल, इसकी कैपिटल क्या है? श्रावस्ती। कौशल की रिगार्डिंग आपको याद रखना है कि प्रसन्नजीत यहाँ के एक पावरफुल रूलर थे, ठीक है, प्रसन्नजीत, और ये बुद्धा के कंटेम्प्रेरी थे। कंटेम्प्रेरी का मतलब है समकालीन, यानी कि जिस समय बुद्धा जी थे उस समय ये थे प्रसन्नजीत। और बुद्ध जी के ही कंटेम्प्रेरी याद रखिएगा एक और थे बिंबिसार। बिंदुसार से मत कंफ्यूज करिएगा, बिंदुसार अशोक जी के पप्पा थे, तो उन ये कंटेम्प्रेरी तो हो नहीं सकते हैं बुद्ध के, है ना। कौशल हो गया। और एक है आपका यहाँ पे वत्स, ठीक है, वत्स में याद रखना वत्स का है कौशाम्बी, ठीक है, और ये जो वत्स है ये यमुना नदी के किनारे सिचुएटेड था। बाकी की अगर आप कैपिटल याद रखना चाहते हो तो रख सकते हो, लेकिन यहाँ पे जो मैंने आपको बताई है ये जो जिनकी बार बार आपसे एग्जाम में पूछता है वो मैं आपको बता रहा हूँ जो इंपॉर्टेंट है, और क्यों इंपॉर्टेंट है उसका रीज़न भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा है कि कैपिटल क्या थी वज्जी की, तो देख लीजिए वज्जी, वी से वज्जी और वी से वैशाली, ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? वैशाली। अगले सवाल पे आते हैं, unsaturated hydrocarbon burn with which flame. असंतृप्त हाइड्रोकार्बन किस ज्वाला से जलते हैं, जलता है? तो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन क्या होते हैं? वो कंपाउंड जिनमें कार्बन और हाइड्रोजन होता है। कोई भी आप एल्केन ले लो, एल्कीन ले लो, अल्काइन ले लो, जहाँ पे भी कार्बन और हाइड्रोजन है उसको हम हाइड्रोकार्बन के नाम से जानते हैं। जैसे कि अगर मैं बोलता हूँ मेथेन तो ये क्या है? हाइड्रोकार्बन है, क्योंकि इसमें हाइड्रोजन कार्बन है। एथेन अगर मैं बोलता हूँ तो ये क्या है आपका? हाइड्रोकार्बन है। इनको दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड। सैचुरेटेड वो होते हैं जिनमें सिंगल बॉन्ड होते हैं, जिनमें सिंगल बॉन्ड होते हैं, ठीक है, और अनसैचुरेटेड वो होते हैं, अनसैचुरेटेड वो होते हैं जो आपके जिनमें डबल या फिर ट्रिपल बॉन्ड होता है, ठीक है, डबल या ट्रिपल बॉन्ड होता है। अब ये बर्न किस फ्लेम से करते हैं? फ्लेम का मतलब क्या होता है? तो जैसे आपके घर में जब चूल्हा जलता है तो जो लौ सी आती है ना, लौ, उसको बोलते हैं फ्लेम, ठीक है। जैसे कि जब कोयला जलता है तो क्या कोई लौ आती है? नहीं आती है। तो वो जो आती है ना उसको बोलते हैं लौ। जैसे कि आपने बचपन में स्कूल में ज़रूर ऐसे करके कैंडल की ड्राइंग बनाई होगी, है ना, ऐसे करके, है ना, देखो मेरी कितनी अच्छी ड्राइंग है। तो ये जो होता है ना ये फ्लेम है। तो ये सैचुरेटेड जो हाइड्रोकार्बन है they burn with a clear flame, मतलब एकदम क्लियर फ्लेम से बर्न करते हैं। और जो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होते हैं वो याद रखिएगा येलो फ्लेम से बर्न करते हैं, येलो कलर की जो है फ्लेम होती है इनकी, ठीक। अब हाइड्रोकार्बन के बारे में पढ़ ही रहे हैं तो ज़रा एल्केन, एल्कीन और एल्काइन के बारे में पढ़ लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। और एक चीज़ और थोड़ा शॉर्ट में बताना चाहूँगा जल्दी से कि अनसैचुरेटेड ऐसे ही आपके फैटी एसिड भी होते हैं, ठीक है। फैटी एसिड जो फैट्स होते हैं ना वो अनसैचुरेटेड और सैचुरेटेड के बेसिस में क्लासीफाई किए जाते हैं। तो जो वेजिटेबल ऑयल होता है ना उसमें अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, सॉरी अनसैचुरेटेड फैटी एसिड होता है, और जो आपका जो एनिमल के फैटी एसिड होते हैं उसमें सैचुरेटेड होता है। तो हमारे लिए हेल्दी हेल्दी होता है अनसैचुरेटेड वाला और अनहेल्दी होता है सैचुरेटेड वाला, ठीक है। खैर एल्केन पे आते हैं। एल्केन, एल्कीन और एल्काइन, इनके बारे में हमें क्या क्या चीज़ें पता होनी चाहिए। सबसे पहला तो एल्केन का जो फॉर्मूला है C N H two N plus two, अभी एग्जाम हुआ था सी जी एल का, उसमें ऐसे करके क्वेश्चन पूछा गया था कि इनमें से कौन सा होमोलॉगस नहीं है। होमोलॉगस का मतलब है कि जिनमें भाई वही है सी एच टू ऐसे डिफरेंस होना चाहिए। तो बस आपको ये फॉर्मूला पता होना चाहिए। मैं थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन करता हूँ। जैसे एन की जगह आप वन रखेंगे तो आपको क्या मिलेगा, सी एन की जगह आपको वन रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे सॉरी सी की इसकी जगह है तो हाँ चलो पहले वन ही रख के देख लेते हैं। तो ये आपको पहले सबसे मिला सी एच फोर मेथेन जिसको बोलते हैं। फिर एन की जगह टू रखिए तो आपको क्या मिलेगा, सी टू एच सिक्स, ये क्या होता है, एथेन होता है। फिर ऐसे थ्री रखेंगे तो प्रोपेन ब्यूटेन ऐसे करके मिलेगा। तो ये क्या है, ये आपके होमोलॉगस हैं, सी एच टू से आपके जो है दोनों डिफ्रेंशिएटेड है। देखिए इसमें अगर आप सी एच टू जोड़ देंगे तो आपको ये मिल जाएगा। तो इनको होमोलॉगस बोलते हैं, पहली बात, ठीक है। और एल्केन आपके कैसे होते हैं, एल्केन आपके सैचुरेटेड होते हैं क्योंकि इनमें डबल बॉन्ड नहीं होता है, इनमें सिर्फ सिंगल बॉन्ड ही होता है। एल्कीन का जो जनरल फॉर्मूला होता है that is C N H two N, इसमें एक डबल बॉन्ड होता है इसलिए आपका अनसैचुरेटेड की कैटेगरी में आता है। और एल्काइन की अगर बात करें तो इसका जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N minus two, ठीक है। और एक फेमस एल्काइन है आपका एसिटिलीन, ठीक है, एसिटिलीन जिसको हम इथाइन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। इसको हम दो इंपॉर्टेंट जगहों में यूज़ करते हैं। एक तो है आपका फ्रूट राइपनिंग में, ठीक है, फलों को पकाने के लिए इसको हम यूज़ करते हैं फ्रूट राइपनिंग में, और दूसरा इसका यूज़ करते हैं वेल्डिंग में, ठीक है, इसका यूज़ हम वेल्डिंग में भी करते हैं। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Which planet in our solar system has the lowest density? हमारे सौर मंडल के किस ग्रह का घनत्व तो सबसे कम है? तो सोलर सिस्टम में आपको पता है टोटल हमारे कितने प्लैनेट्स हैं, आठ प्लैनेट है, और इन आठ प्लैनेट में सबसे डेंसिटी कम किसकी है ये पूछा है। तो सबसे कम डेंसिटी किसकी है, घनत्व तो किसका है, सैटर्न का, जिसको शनि ग्रह बोलते हैं।
इसकी डेंसिटी और सबसे ज़्यादा किसकी हाईएस्ट, सबसे हाईएस्ट याद रखिएगा ये है हमारी अर्थ की। और ये इतना लाइट है, मतलब इसकी डेंसिटी वन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब से भी कम है, जो वाटर की डेंसिटी होती है उससे कम। इसीलिए ये बोला जाता है, एक बार ये क्वेश्चन पूछा गया था, अगर सभी प्लैनेट्स को हम पानी में डाल दें, जो कि इम्पॉसिबल है, मतलब हाइपोथेटिकल कंडीशन ले रहे हैं कि सभी को अगर हम पानी में डाल दें तो कौन सा प्लैनेट है जो तैरता रहेगा, फ्लोट करता रहेगा, तो सैटर्न, क्योंकि सैटर्न की जो डेंसिटी है, घनत्व है, वो वाटर से भी कम है। अब यहाँ पे प्लैनेट्स के रिगार्डिंग जितने सारी चीज़ें हैं हम जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। तो I hope आप प्लैनेट्स को रिकॉग्नाइज कर पा रहे होंगे। ये मरकरी है, ये वीनस है, ये अर्थ है, मार्स है, ये आपका जुपिटर है, ये सैटर्न है, ये यूरेनस है और ये नेपच्यून है, ठीक है। तो सबसे जो पहला प्लैनेट है, सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा हो गया, मरकरी यानी कि बुध हो गया। जो दूसरे नंबर का ग्रह, और इसमें हाँ, जो दूसरे नंबर का ग्रह इसको वीनस या फिर शुक्र बोलते हैं। इसके रिगार्डिंग आपको फैक्ट ये पता होना चाहिए कि इसको ट्विन सिस्टर ऑफ अर्थ बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Twin sister of earth. साथ ही साथ इसको हम और दो नाम से जानते हैं, morning star and evening star के नाम से जानते हैं। साथ ही साथ ये हमारे सोलर सिस्टम का सबसे हॉटेस्ट प्लैनेट है, सबसे गर्म प्लैनेट भी है, सबसे गर्म ग्रह है। वो इसलिए है क्योंकि भले मरकरी सबसे नज़दीक है, लेकिन जो सी ओ, जो आपका ये वीनस है, इसका जो एटमॉस्फेयर है उसमें सी ओ टू की मात्रा बहुत है। और वीनस के एटमॉस्फेयर में याद रखिएगा एक एसिड होता है एच टू एस ओ फोर, जिसको हम और किस नाम से जानते हैं, ऑयल ऑफ विट्रियोल। ये भी बहुत ज़्यादा आपका पाया जाता है वीनस के एटमॉस्फेयर में, जिसकी वजह से सी ओ टू का कल मैंने आपको बताया था, सी ओ टू क्या करता है, हीट को ट्रैप कर लेता है, है ना, इसीलिए ये हीट को बहुत ज़्यादा ट्रैप कर लेता है, तो वीनस बहुत गर्म है। और साथ ही साथ ये आपका ब्राइटेस्ट प्लैनेट भी है, सबसे चमकीला ग्रह भी है, ठीक, क्लियर। अब आते हैं अगले प्लैनेट में, लेकिन उससे पहले एक फैक्ट कि ये, ये दो प्लैनेट ऐसे हैं जिनकी कोई नेचुरल सैटेलाइट नहीं है, ठीक है, नो नेचुरल सैटेलाइट, इनका कोई खुद का उपग्रह नहीं है, नो नेचुरल सैटेलाइट। इसके बाद हमारे अर्थ पे आते हैं। अर्थ को हम किस नाम से जानते हैं? अर्थ को हम जानते हैं ब्लू प्लैनेट के नाम से, बिकॉज इसमें 71% जो है वाटर ही वाटर हमें देखने को मिलता है, पानी ही पानी, ठीक है। इसके बाद आते हैं मार्स में, और बाकी इसकी डेंसिटी सबसे ज़्यादा वो तो हमने देख ही लिया है, और इसका एक नेचुरल सैटेलाइट है जो है मून, ठीक है, इसका एकमात्र नेचुरल सैटेलाइट है। और अगर बात करें मार्स की, तो मार्स को हम जानते हैं रेड प्लैनेट के नाम से, ठीक है, मंगल ग्रह। रेड क्यों है ये? क्योंकि due to presence of iron oxide, ठीक है, आयरन की प्रेजेंस की वजह से ये रेड है। और इसके दो सैटेलाइट हैं, याद रखिएगा, फोबोज और डीमोज, इसके दो सैटेलाइट हैं। और इसका एक पर्वत भी है जो कि है सोलर सिस्टम का सबसे ऊंचा पर्वत है, जिसका नाम है निक्स ओलंपिया, ठीक है, निक्स ओलंपिया इसका नाम है, जो कि पूरे सोलर सिस्टम का सबसे ऊंचा पर्वत है। इसके बाद यहाँ पे आप कुछ कंकड़ पत्थर का बेल्ट देख पा रहे होंगे, ये जो बेल्ट है, ठीक है, ये जो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, ठीक है, ये जो मैंने येलो से अभी हाईलाइट किया, तो ये क्या है, इसको हम बोलते हैं एस्टेरॉइड बेल्ट। ये एस्टेरॉइड बेल्ट पूरे प्लैनेट्स को, जितने भी आठ हैं, इनको दो कैटेगरी में बांटता है। जो इधर वाले हैं, जो इसके लेफ्ट साइड में हैं, इनको हम बोलते हैं टेरेस्ट्रियल प्लैनेट, आपको लिख लेना है।
क्या बोलते हैं इनको हम? इनको बोलते हैं टेरेस्ट्रियल प्लैनेट, ठीक है, या फिर इनको हम इंटीरियर प्लैनेट के नाम से भी जानते हैं, या फिर आंतरिक ग्रह इनको हिंदी में बोलते हैं, आंतरिक ग्रह, ठीक है। और ये जो इस इसके राइट साइड वाले हैं इनको हम एक्सटीरियर प्लैनेट बोलते हैं, या फिर इन सभी को हम बोलते हैं मिला के जोवियन प्लैनेट, जोवियन, एक्सटीरियर या फिर जोवियन। इनमें से ये जो दो हैं इनको बोलते हैं गैशियस जाइंट, ये गैस के बिल्कुल बने हुए हैं, ठीक है, गैशियस जाइंट्स बोलते हैं। और ये जो दोनों हैं यानी कि आपका ये तो हो गया आपका जुपिटर, सैटर्न, और ये है यूरेनस और नेपच्यून। तो यूरेनस और नेपच्यून को हम बोलते हैं आइस जायंट, क्योंकि ये पूरे बर्फ़ के बने हुए हैं, बहुत ठंडे, क्योंकि सूरज से इनकी जो दूरी है वो बहुत ज़्यादा है। जुपिटर की अगर बात करें, ये सबसे आपको पता होगा ये लार्जेस्ट है, लार्जेस्ट प्लैनेट है पूरे सोलर सिस्टम का। इसकी एक सैटेलाइट है जो कि है गैनीमेड, जो कि हमारे पूरे सोलर सिस्टम की सबसे बड़ी सैटेलाइट है और सबसे ज़्यादा मोस्ट नंबर ऑफ सैटेलाइट भी इसी के पास ही है, ठीक है, मोस्ट नंबर ऑफ सैटेलाइट। अभी पहले जुपिटर के पास थी, फिर सैटर्न के पास, और अभी रिसेंट में फरवरी में कुछ और इसकी सैटेलाइट डिस्कवर हुई है, जिसके बाद जुपिटर फिर से टॉप पे आ गया है, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें सैटर्न की, तो इसके अराउंड रिंग्स देखने को मिलते हैं, और रिंग्स ऐसा नहीं सिर्फ इसी में, आप यहाँ पे देख लो जुपिटर में भी रिंग्स हैं, इसमें भी रिंग्स हैं, इसमें भी रिंग्स हैं, लेकिन इसकी थोड़ा सी ढंग से दिखती हैं। और ये रिंग्स किसकी बनी होती हैं? आइस की हो गई, आइस, डस्ट, रॉक, इन सब की बनी होती हैं ये आपकी रिंग्स। और सैटर्न के रिगार्डिंग याद रखना है कि सबसे लीस्ट डेंस प्लैनेट है, वो तो हमने अभी देख ही लिया, और बस ज़्यादा कुछ आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है इसमें। बात अगर करें यूरेनस को, तो यूरेनस को हम रोलिंग प्लैनेट के नाम से जानते हैं। रोलिंग प्लैनेट क्यों? क्योंकि ये अपनी एक्सिस पे पूरा ऑलमोस्ट 90 डिग्री टिल्टेड है, तो ये ऐसा लगता है रोल कर रहा है। और इसको हम ग्रीन प्लैनेट के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि ग्रीन इसलिए क्योंकि यहाँ पे मेथेन गैस पाई जाती है, इसलिए थोड़ा सा ग्रीनिश लगता है, ठीक है। और आखिरी आपका नेपच्यून, नेपच्यून क्या है? सबसे आखिरी, सबसे आखिरी प्लैनेट और सबसे ठंडा है। इसके बाद फिर से यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे पत्थर सा, इसको बोलते हैं क्यूपर बेल्ट, इसको बोलते हैं क्यूपर बेल्ट। क्लियर है सब कुछ हमने यहाँ पे देख लिया। और दो ऐसे प्लैनेट, दो ऐसे प्लैनेट, देखो सारे प्लैनेट जो हैं, ऑल प्लैनेट्स जितने भी हमारे सोलर सिस्टम में प्लैनेट्स हैं, all planets revolve west to east, ये वेस्ट टू ईस्ट रोटेट करते हैं, नॉट रिवॉल्व, ठीक है, वेस्ट टू ईस्ट रोटेट करते हैं, एक्सेप्ट टू, सिवाय दो प्लैनेट ऐसे हैं जो आपके वेस्ट टू ईस्ट नहीं बल्कि ईस्ट टू वेस्ट रोटेट करते हैं, and these are Venus and Uranus. दोनों की नसें जो हैं ईस्ट से वेस्ट की ओर निकल रही हैं, बस ऐसे समझ लो, ठीक है। और कुछ तो इसमें बचा नहीं है। और एक इसकी सैटर्न की सैटेलाइट है, याद रखना टाइटन, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं अभी। Who made the first reliable measurement on properties of gases? गैसें, गैसों के गुणों का प्रथम विश्वसनीय मापन किसने किया था? तो थोड़ा सा रिलेट करिए, हम लोग इनके बारे में पढ़ चुके हैं और इनका नाम है, बताइए, थोड़ा सा मैं आपको और हिंट देता हूँ कि प्रेशर और वॉल्यूम का जो प्रोडक्ट होता है दैट इज़ कांस्टेंट, यानी कि P one V one is equals to P two V two. किसने दिया था? रॉबर्ट बॉयल ने दिया था अपना बॉयल्स लॉ। और याद रखिएगा इस बॉयल्स लॉ को दिया कब था इन्होंने, क्योंकि अभी भी जो रिसेंट में एग्जाम हुआ उसमें इसने सीधे ईयर पूछे हैं, तो 1662 में दिया था। और इस बॉयल्स लॉ को हम मैरियट्स लॉ भी बोलते हैं, याद रखिएगा मैरियट्स लॉ। जल्दी से रिकॉल करिए, मैंने आपको चार्ल्स लॉ के बारे में क्या बता <clears throat> के बारे में क्या बताया था कि चार्ल्स लॉ क्या होता है। चार्ल्स लॉ होता है कि भाई जो एब्सोल्यूट टेम्परेचर है that is directly proportional to volume. Temperature बढ़ाओ वॉल्यूम बढ़ेगा, टेम्परेचर घटाओ वॉल्यूम घटेगा। और यहाँ पे एक नए लॉ को इंट्रोड्यूस करते हैं हम अपने नॉलेज में, and that is Hooke's law. Physics में ये हुक्स लॉ, और ये बोलता है कि जितना भी स्मॉल डिस्प्लेसमेंट डिस्प्लेसमेंट जैसे फॉर एग्जांपल जैसे स्प्रिंग वगैरह में ये यूज़ होता है हुक्स लॉ, तो जो स्मॉल डिस्प्लेसमेंट या फिर डिफॉर्मेशन होता है वो डायरेक्टली ये डिस, ये है आपका डिफॉर्मेशन या फिर डिस्प्लेसमेंट एक्स से रिप्रेजेंट हो रहा है, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है फोर्स जितना आपने अप्लाई किया है। और इस हुक्स लॉ को हम लॉ ऑफ इलास्टिसिटी भी बोलते हैं। आपको ये बताना है कमेंट में ये कब दिया गया था हुक्स लॉ। तो force is directly proportional to the displacement और displacement is directly proportional to the force, and also known as law of elasticity. Select the option that correctly measures. दोनों में अभी CPO में भी इस बार पूछा गया था, ठीक है, और CHSL में भी, और ये STENO में भी, ठीक है, तीनों एग्जाम में भी रिसेंट पूछा गया है शिफ्टिंग कल्टीवेशन के बारे में, थोड़ा इधर उधर करके। Select the option that correctly matches the names of slash and burn agriculture known in different state of India. What is slash and burn? Slash and burn agriculture ये क्या होता है? स्लैश एंड बर्न, स्लैश का मतलब होता है काटना और बर्न का मतलब होता है जलाना, बिल्कुल काटना और जलाना। तो कुछ ट्राइब्स होती हैं, कुछ जो जो घुमंतु होते हैं ना, घुमंतुओं के बारे में आपने सुना होगा कि भाई जिनका परमानेंट ठिकाना नहीं होता है, कभी इधर कभी उधर, तो वो लोग क्या करते हैं, जैसे खास कर ये हमें छत्तीसगढ़, उड़ीसा, जहाँ थोड़े जो हिली एरियाज़ और जहाँ पे ट्राइब्स वगैरह रहती हैं वहाँ देखने को मिलते हैं। लोग करते क्या हैं कि भाई जो पेड़ वेड़ होते हैं उनको काट डालते हैं, ठीक है, काट डालते हैं, उनको जला डालते हैं, और उससे होता क्या है, थोड़ा सा प्रोडक्टिविटी सॉइल की और बढ़ जाती है और वहाँ पे अपने खाने के लिए चीज़ें उगाते हैं। जब सॉइल की प्रोडक्टिविटी एक टाइम ऐसा आता है एकदम ख़त्म हो जाती है, तो फिर से ये दूसरी जगह जाते हैं, वहाँ पे काटते हैं पेड़ और उसको फिर से वहाँ पे अपना ज़रूरत वाली चीज़ें उगाते हैं। तो इसी वजह से स्लैश एंड बर्न को हम शिफ्टिंग कल्टीवेशन के नाम से भी जानते हैं, बिकॉज ये एक जगह से दूसरी जगह में शिफ्ट होते रहते हैं, तो शिफ्टिंग कल्टीवेशन के नाम से भी इसको जानते हैं। अब मुझे आप ये बताइए कि ये हमारे एनवायरनमेंट के लिए अच्छा है या बेकार है?
देखते हैं कितने लोग अभी इस, इसका आंसर अभी मैं दूंगा, लेकिन पहले थोड़ा सा हम ये देख लेते हैं कि स्लैश एंड बर्न का डिफरेंट जगहों में डिफरेंट नाम क्या है। स्लैश एंड बर्न इंडिया में भी होता है और different parts across the world भी होता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ इंडिया में होता है, अक्रॉस द वर्ल्ड हर जगह ही होता है जहाँ पे भी जंगल वंगल होते हैं और जहाँ पे ट्राइब्स रहती हैं। तो इंडिया में अगर हम बात करें डिफरेंट जगहों में क्या डिफरेंट नाम है, जैसे कि पहले हम अक्रॉस द वर्ल्ड बात कर लेते हैं। इंडिया में ओवरऑल बस ये याद रखिएगा कि इंडिया में हम ओवरऑल ऐसे झूम बोल देते हैं, बट एक्चुअल में जो झूम नाम है वो हम नॉर्थ ईस्ट में यूज़ करते हैं, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में। कुमारी हम बोलते हैं, कुमारी कहाँ पे कुमारी बोलते हैं? ये हम बोलते हैं केरला में, ठीक है। हम बोलते हैं पोडू, आंध्रा और जो उड़ीसा वाला रीजन है वहाँ पे इसको हम पोडू बोलते हैं, ठीक है। और राजस्थान में इसको वॉल्तरे के नाम से जानते हैं, ठीक है। और झूम मैंने आपको बता दिया जो नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया वहाँ पे। अक्रॉस द वर्ल्ड की बात करें, आपको दो तीन नाम पता होना चाहिए बस, मिल्पा, लड़ांग और रोका, बस तीन नाम। रोका ऐसे याद रखो कि किसी का रोका हो रहा है ब्राज़ील में, ठीक है। लड़ांग कहाँ बोलते हैं? इंडोनेशिया में। इंडोनेशिया में लोग लड़ रहे हैं, ठीक है, कि भाई नाम क्यों रोज़ रोज़ कैपिटल तुम हमारी चेंज कर रहे हो, बताओ। अच्छा इंडो इंडोनेशिया की नई कैपिटल क्या हो गई है जिसका नाम एन से चालू होता है? मिल्पा, एम से मिल्पा और एम से मैक्सिको। मैक्सिको कहाँ पड़ती है? ये हमें नॉर्थ अमेरिका की एक कंट्री। नॉर्थ अमेरिका में सबसे, नॉर्थ अमेरिका में तीन प्रोमिनेंट कंट्रीज़ हैं, एक तो कनाडा, फिर उसके नीचे यूएसए और उसके नीचे मैक्सिको, ठीक है। मैच करवा लेते हैं। मध्य प्रदेश वाला मैंने आपको बताया नहीं, चलो मध्य प्रदेश वाला भी लिख लो। यहाँ पे दहिया होता है मध्य प्रदेश में, ठीक है। मध्य प्रदेश में इसको दहिया के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे मध्य प्रदेश हो जाएगा बेवर या दहिया, ठीक है, यानी कि वन का हो जाएगा बी। आंध्रा पोड़ू हो जाएगा, ठीक है, ए। और साउथ ईस्टर्न राजस्थान वॉल्तरे हो जाएगा, ठीक है, सी। और उड़ीसा बचा, उड़ीसा क्या हो जाएगा? कोमान या फिर ब्रिंगा। और झूम नॉर्थ ईस्ट और कुमारी आपका साउथ में केरल में, ठीक है। तो बी ए डी सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। और हाँ, ये एनवायरनमेंट के लिए ख़राब होता है, क्यों? क्योंकि यार आप डिफॉरेस्टेशन कर रहे हो और डिफॉरेस्टेशन किसी भी तरह से अच्छा नहीं हो सकता है, तो डिफॉरेस्टेशन एक ख़राब चीज़ होती है एनवायरनमेंट के लिए। What is the objective of Deen Dayal Antyodaya Yojana? Deen Dayal Antyodaya Yojana का उद्देश्य क्या है, ये क्वेश्चन पूछा गया था अभी एग्जाम में। तो इसका क्या है? इसका है कि हेल्पिंग पुअर, ठीक है, जो गरीब लोग हैं उनको मतलब स्किल ट्रेनिंग देके उनकी हेल्प करना एक तरह से, helping poor by providing by providing skill training, ताकि उनको रोजगार मिल सके बाय प्रोवाइडिंग स्किल ट्रेनिंग। ये है आपका दीनदयाल अंत्योदय योजना। ये स्टार्ट हुई थी सितंबर 2014 में, ठीक है। और ये किस मिनिस्ट्री के अंडर आती है? Ministry of housing and urban poverty alleviation. Alleviation का मतलब क्या होता है इंग्लिश में बताइए? एलिवेशन का मतलब होता है किसी चीज़ को कम करना, ठीक है, किसी चीज़ का एक्सटेंट को कम करना। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which act provided for the establishment of a federal court? संघीय न्यायालय की स्थापना के लिए किस अधिनियम का प्रावधान किया गया था?
फेडरल कोर्ट जो अभी आप करंटली में सुप्रीम कोर्ट देखते हो ना, सुप्रीम कोर्ट वो वही है एक तरह से, फेडरल कोर्ट उसको पहले हम बोलते थे। तो ये किस एक्ट के तहत स्टैब्लिश हुई थी? तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, 1935 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था उसके थ्रू इसको स्टैब्लिश किया गया था। इसके थ्रू सिर्फ आपका सुप्रीम कोर्ट ही स्टैब्लिश नहीं हुआ था, बट कि ये याद रखना कि जो आरबीआई या रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया वो भी स्टैब्लिश हुआ था। तभी आप पढ़ते हो कि भाई अप्रैल 1935 में हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी। और इसके पहले इंडियन चेयर गवर्नर कौन बने थे? सी डी देशमुख, है ना, आरबीआई के। तो ये भी आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से सेटअप हुआ था। साथ ही साथ इसने फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन, जो आप यूपीएससी वगैरह पीएससी स्टेट पीएससी देखते हो, तो ये भी पब्लिक सर्विस कमीशन भी इसी से सेटअप हुआ था। और फेडरल कोर्ट वाला तो हमने अभी पढ़ ही लिया, ठीक है। It abolish dyarchy in provinces, ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजन है, मैं तुम्हें दिखा रहा हूँ यहाँ पे, बहुत मतलब आता ही आता है सीजीएल में तो पक्का आता है, ठीक है, और बाकी एग्जाम्स में भी। तो it abolish dyarchy in provinces and introduce provincial autonomy in its place. मैं आपको थोड़ा सा कुछ समझाता हूँ। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो है उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ नौ का, उसको क्या बोलते हैं? हम्म? उसको बोलते हैं मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स, है ना, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स। इसमें एक चीज़ हमें क्या याद रखनी है कि इसमें कम्युनल रिप्रेजेंटेशन या फिर सेपरेट इलेक्टोरेट यानी पृथक निर्वाचन दिया था सबसे पहले, सेपरेट इलेक्टोरेट। अभी सेपरेट इलेक्टोरेट में ज़्यादा डीप में नहीं जा रहा हूँ, बस इसको नोट कर लो। सेपरेट मतलब ऐसे समझ लो कि भाई मुस्लिम्स के लिए मुस्लिम्स ही वोट करेंगे, तो सेपरेट इलेक्टोरेट इसने दिया था मुस्लिम्स के लिए, ठीक है। तो सेपरेट इलेक्टोरेट इसने सबसे पहले मुस्लिम्स के लिए इंट्रोड्यूस किया था। अब इसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया, और इसी वजह से याद रखना मिंटो को father of communal representation in India बोला जाता है, ठीक है, father of communal representation. Government of India act आया 1919 का, जिसको किस नाम से जानते हैं? मॉन्टेग्यू चेल्मफोर्ड रिफॉर्म्स, ठीक है, मॉन्टेग्यू चेल्मफोर्ड रिफॉर्म्स, अब जो भी यार इसको प्रोनाउंस करते हो, ठीक है, sorry for the mispronunciation, Chelmsford reforms. इसने क्या किया था, एक तो सेपरेट इलेक्टोरेट को थोड़ा सा और एक्सटेंड किया, एंग्लो इंडियंस, क्रिश्चियंस, इन सबको भी दिया। और इसने जो मेन इंपॉर्टेंट काम किया, इसने सबसे पहले डायरकी का कॉन्सेप्ट लेके आया। कहाँ पे लेके आया? प्रोविंसेस यानी प्रांतों में लेके आया। डायरकी क्या होती है, जहाँ पे अभी आपको पता है ना कि हमारे जो सेवेंथ शेड्यूल है, सातवीं अनुसूची है, उसमें हमारा यूनियन लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है, कॉन्करेंट लिस्ट है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। राज्य सूची में जो सब्जेक्ट्स हैं उस पर सिर्फ राज्य लॉ बना सकता है, केंद्र की सूची में जितने सब्जेक्ट्स हैं उस पर केंद्र लॉ बना सकता है, और कॉन्करेंट समवर्ती में दोनों बना सकते हैं। लेकिन तब क्या था, ये था तो कि भाई हाँ सेंट्रल गवर्नमेंट से बना सकती है लॉ सेंटर के सेंट्रल सेंट्रल सब्जेक्ट पर, प्रोविंसेस प्रोविंशियल सब्जेक्ट पर, लेकिन उसने प्रोविंशियल सब्जेक्ट को फर्दर दो कैटेगरी में बांट दिया, रिजर्व्ड और ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट्स। रिजर्व्ड और ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट में बांट दिया किसको, जो प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स है उनको, मतलब और उनका डिवीजन कर दिया। इसी चीज़ को डायरकी या फिर द्वैध शासन बोला जाता है। ये प्रोविंसेस में लेके आया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1919, और 1935 वाले ने क्या किया, इसको पलट दिया एकदम।
प्रोविंसेस से ख़त्म कर दिया, एबॉलिश कर दिया और वहाँ पे ऑटोनॉमी दे दी कि भाई तुम ऑटोनॉमी ले लो। और सेंटर में अब इस बार डायरकी ले आया ये, कहाँ पे लाया डायरकी? सेंटर में डायरकी ले आया, ठीक है। और एक चीज़ बस एक और बताना चाहूँगा इस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935 में कि it seeked to establish an all India federation, यानी कि इसने एक ऑल इंडिया फेडरेशन बनाने का एक प्रस्ताव रखा था जो कभी बन नहीं पाया, क्योंकि जो प्रोविंसेस थी वो कभी इसको लेके एग्री सहमति की ही नहीं उन्होंने। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। Thrissur Pooram festival is held annually in Kerala at which famous temple? Kerala के किस प्रसिद्ध मंदिर में त्रिशूर पूरम उत्सव प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है? कौन सा टेम्पल है? सबसे पहले तो कहाँ मनाया जाता है, तो याद रखिएगा कि जो हमारे साउथ इंडियन स्टेट हैं जैसे खासकर केरला में ये फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाता है। और टेम्पल का नाम है वद्दा कुन्नथम, ठीक है, वद्दा कुन्नथम टेम्पल। और इसमें याद रखिएगा कि दुर्गा जी और काली जी की पूजा की जाती है, ठीक है, दुर्गा एंड काली। और साथ ही साथ इसमें अगर पूछ ले कभी कि आ, कौन सा एनिमल जो होता है वो इस, इसमें मतलब इसकी जिसकी पूजा की जाती है, तो एलिफेंट की, ठीक है। कल हम लोगों ने क्या सवाल देखा था कि जो आपकी रथ यात्रा निकलती है वो किस टेम्पल के लिए होती है, तो जगन्नाथ टेम्पल हम लोगों ने कल देखा था उड़ीसा में। और मैंने आपसे एक सवाल पूछा था कि जो अम्बुबाची मेला है वो कहाँ लगता है, तो आपका लगता है कामाख्या मंदिर में, ठीक है। ये मैंने आई थिंक आपसे कल क्वेश्चन पूछा था कामाख्या मंदिर में, और ये कहाँ पे हो गया समझ गए। कुछ और फेस्टिवल देख लेते हैं यहाँ पे, जैसे कि आपको पता होना चाहिए ओनम, जल्दी से बताइए ओनम कहाँ पे होता है, मनाया जाता है। ओनम के अलावा पोंगल और हेमिस, हेमिस कहाँ मनाया जाता है। और एक है होता है आपका साओ जोआओ, ठीक है, साओ जोआओ। एक होता है आपका उगड़ी, उगड़ी होता है, करगा होता है, होते तो बहुत सारे हैं लेकिन अब धीरे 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 हम सब कवर कर लेंगे, ठीक है, ऐसे करके। एक है आपका हम्पी उत्सव, ठीक है, हम्पी उत्सव होता है। और एक चलो नॉर्थ ईस्ट का भी कोई ले लेते हैं, चलो ले लेते हैं बेहदीन खलाम, ठीक है, बेहदीन खलाम इसको बोलते हैं, बेहदीन खलाम, नॉर्थ ईस्ट का एक स्टेट है, बताइए कौन कौन से हैं। तो यहाँ पे अगर ओनम सबको पता होगा आई थिंक, ये है आपका केरला का, ठीक है, ओनम है केरला का। और यहाँ पे आपको पता है बोट रेस का आयोजन किया जाता है। और यहाँ पे एक लेक है जिसको लेक को बोलते हैं वेम्बानद लेक, है ना, केरल में ही एक आपका लेक है, झील है वेम्बानद लेक, जो कि हमारे इंडिया की सबसे लॉन्गेस्ट लेक है, सबसे लंबा झील है वेम्बानद। यहीं पे ऑर्गेनाइज होती है बोट रेस और वो होती है नेहरू ट्रॉफी करके, ठीक है, नेहरू ट्रॉफी यहीं पे ऑर्गेनाइज की जाती है। पोंगल सबको पता है तमिलनाडु। हेमिस, हेमिस नेशनल पार्क भी है आपका, कहाँ पे, लद्दाख में।
साओ जाओ, याद कैसे रखोगे? पहले तो ये है आपका गोवा में, याद कैसे रखोगे? सो जाओ, गोवा में जाके सो जाओ, ठीक है। उगड़ी आपका मनाया जाता है जो साउथ इंडिया के जो कुछ स्टेट हैं, जैसे कि आंध्रा हो गया, तेलंगाना हो गया, ठीक है, कर्नाटक हो गया, यहाँ पे मनाया जाता है उगड़ी। और वो याद ये रखना है कि ये डेडिकेटेड है, डेडिकेटेड टू ब्रह्मा जी, ठीक है, ब्रह्मा जी को डेडिकेटेड है। करगा की बात करें, ये आपका कर्नाटक में सेलिब्रेट किया जाता है, कर्नाटका में। और इसमें याद रखना, इसको हम द्रौ द्रौपदा अम्मा भी बोलते हैं, ठीक है, द्रौपदा अम्मा, क्योंकि ये द्रौपदी जी को डेडिकेटेड है, ये द्रौपदी जी को, तो द्रौपदा अम्मा भी बोलते हैं। और ये फुल मून डे में सेलिब्रेट किया जाता है। फुल मून डे का मतलब क्या है? पूर्णिमा के दिन, ठीक है, ये इसको सेलिब्रेट करते हैं। हम्पी उत्सव, हम्पी किसकी कैपिटल थी? विजयनगर किंगडम की। तो जो विजयनगर किंगडम के समय फ्लरिश कर रहा था साउथ इंडिया, उसको सेलिब्रेट करने के लिए कर्नाटका में हम्पी उत्सव सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। अच्छा ये बताइए कि विजयनगर किंगडम के के फाउंडर कौन थे, किसने स्टैब्लिश किया था और कब स्टैब्लिश किया था इस किंगडम को? सब कुछ हम विजयनगर के रिगार्डिंग पहले ही देख चुके हैं। और बात करें बेहदीन खलाम, यह होता है आपका मेघालय में, ठीक है। और मेघालय से आपको याद आना चाहिए क्या? आपको याद आना चाहिए गारो, खासी और जयंतिया, जो यहाँ पे तीन इंपॉर्टेंट हिल्स हैं, पेनिनसुलर इंडिया का पार्ट है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। In which part of the constitution are the fundamental duties mention? संविधान के किस भाग में मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख है? फंडामेंटल ड्यूटीज, सबसे पहली बात तो यह है संविधान में भाग कितने हैं, तो इसको भी दो कैटेगरी में बांट सकते हैं, ओरिजिनली और ओरिजिनली जब मैं बोलता हूँ तो आई थिंक अब आप ये आप समझ पाते हैं कि ओरिजिनली का मतलब क्या है। ओरिजिनली कितने पार्ट्स थे, तो याद रखिएगा कि 22 पार्ट्स थे ओरिजिनली। एट प्रेजेंट अगर बात करें तो कितने हैं? एट प्रेजेंट हैं 25, लेकिन जब कॉन्स्टिट्यूशन बना था उसके बाद से हम लोग चार पार्ट ऐड किए हैं, चार पार्ट ऐड किए हैं, ठीक है। वो चार पार्ट कौन कौन से हैं? पार्ट नंबर आपका एक नाइन है, एक नाइन ए है, एक नाइन बी है और एक है आपका पार्ट नंबर फोर्टीन। तो जो पार्ट नंबर नाइन है उसमें पंचायत को ऐड किया गया आपका सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट से। पार्ट नंबर नाइन ए को इसमें क्या है, म्यूनिसिपैलिटीज़, ठीक है, जिनको हम बोलते हैं नगर पालिकाएं, इसको हमने किससे जोड़ा, सेवेंटी फोर्थ से जोड़ा, इसको हमने सेवेंटी थर्ड से जोड़ा। नाइन बी को याद रखिएगा, इसमें है कोऑपरेटिव सोसाइटीज़, ठीक है, इसमें कोऑपरेटिव सोसाइटीज़, और इसको जोड़ा हमने नाइन्टी सेवेंथ अमेंडमेंट से। और पार्ट नंबर फोर्टीन है ट्राइब्यूनल्स के बारे में, इसमें वो नहीं याद रखना है कौन सा अमेंडमेंट है, बस इतना याद रखो पार्ट नंबर फोर्टीन में ट्राइब्यूनल्स है। बात यहाँ पे ये आती है कि यार जब बाईस में से हम चार जोड़ेंगे तो हमें छब्बीस मिलना चाहिए, पच्चीस है यहाँ पे तो, तो उसका रीज़न ये है कि एक को रिमूव भी किया गया है, वो है आपका पार्ट नंबर सेवन, और उसको रिमूव किया गया था सेवेंथ अमेंडमेंट से ही उसको रिमूव किया गया था पार्ट सेवन को, ठीक है, सेवेंथ अमेंडमेंट से। और सेवेंथ अमेंडमेंट दो चीज़ें और कही थी कि भाई एक गवर्नर मल्टीपल स्टेट्स का गवर्नर हो सकता है और एक हाई कोर्ट मल्टीपल स्टेट्स या फिर, या फिर मल्टीपल स्टेट्स और यूटीज़ को सर्व कर सकती है। जैसे कि अगर हम बात करें जो हमारा बॉम्बे हाई कोर्ट है वो ना सिर्फ महाराष्ट्र का हाई कोर्ट है, गोवा का भी हाई कोर्ट है, दादरा नगर हवेली दमन और दीव का भी हाई कोर्ट है। ठीक, अगले सवाल पे आते हैं। और एक चीज़, अब यहाँ पे पार्ट्स की यार बात आई है तो बाकी भी कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट्स देख लेते हैं, जैसे कि पार्ट वन में क्या है, पार्ट टू में क्या है, पार्ट थ्री में क्या है, है ना। और ये क्वेश्चन हमने किया, अरे यार ये तो क्वेश्चन अभी किया ही नहीं, आगे बढ़ने लगे हम तो। फंडामेंटल ड्यूटीज़, ठीक है, फंडामेंटल ड्यूटीज़ कौन से पार्ट में है, तो चलिए उसी को यहाँ पे कर लेते हैं। Part number four, part number four A, ठीक है, और पार्ट वन टू थ्री फोर और फोर ए हो गया आपका। और इसमें आपको और क्या पता होना चाहिए, पार्ट नंबर ट्वेंटी के बारे में पता होना चाहिए, और बाकी तो हमने इंपॉर्टेंट पार्ट पंचायत और म्यूनसिपैलिटीज़ के देख ही लिए हैं। तो पार्ट नंबर वन क्या बात करता है, और पार्ट नंबर आपको फाइव भी, फाइव और सिक्स भी पता होना चाहिए, ठीक है, फाइव सिक्स, एक second, part number five, part number six और पार्ट नंबर आपका ट्वेंटी। तो पार्ट नंबर वन, वन बात करता है यूनियन एंड इट्स टेरिटरीज, ठीक है, यूनियन एंड इट्स टेरिटरीज यानी संघ व उसके राज्य क्षेत्र, ये है आपका पार्ट नंबर वन, जिसमें कि आर्टिकल नंबर वन से लेके थ्री तक आपका आता है, ठीक है, सॉरी वन से लेके आपका फोर तक आता है, एक से लेके चार तक। फिर आर्टिकल फाइव से चालू होता है पार्ट टू, जो बात करता है सिटीजनशिप की, और भारत में किस तरह के सिटीजनशिप है जल्दी से आप कमेंट में बताएंगे, और वो हमने कहाँ से लिया है, तो लिया हमने यूके से है, और किस तरह के सिटीजनशिप है, सिंगल सिटीजनशिप। ये हम एक सेकंड, तो इसको हमने लिया कहाँ से है, ये हमने सिंगल सिटीजनशिप है जिसको हम एकल नागरिकता बोलते हैं, ठीक है। इसका मतलब ये कि हमारे यहाँ सब एकल नागरिकता ही चलती है, द्वैत नागरिकता नहीं है, और ये हमने लिया कहाँ से, यूके से। पार्ट नंबर थ्री में फंडामेंटल राइट्स, जिसके बारे में हम लोगों ने कल डिस्कशन किया था, आपको कमेंट में ये बताना आपका होमवर्क क्या कि जो हमने फंडामेंटल राइट्स यानी मौलिक अधिकार हैं वो किस देश के संविधान से लिए हैं। पार्ट नंबर फोर में हमारा डीपीएसपी है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हैं, जो हमने आयरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से लिए हैं, ठीक है, या फिर बोरो किए हैं। पार्ट नंबर फोर ए में है हमारी फंडामेंटल ड्यूटीज़ या फिर मौलिक मौलिक कर्तव्य। हम लोग पहले ही देख चुके हैं फंडामेंटल ड्यूटीज़ के रिगार्डिंग जितने सारे क्वेश्चन बन सकते हैं कि पार्ट नंबर फोर ए में है, आर्टिकल नंबर फिफ्टी वन ए में है, टोटल ग्यारह हैं, और किस कमेटी की सिफारिश से इनको जोड़ा गया बताएंगे आप, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन हम लोग पहले ही कर चुके हैं। और किस अमेंडमेंट से इनको जोड़ा गया, इनको फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से, बयालीसवें संविधान संशोधन से जोड़ा गया, जिसको हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के रूप में जानते हैं। पार्ट फाइव में दिया है यूनियन यानी कि संघ के बारे में, जिसमें कि आपका पूरा यूनियन लेजिस्लेचर है, लोकसभा, राज्यसभा, प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट सब कुछ दिया हुआ है। और पार्ट नंबर सिक्स में स्टेट के बारे में, जिसमें कि विधानसभा, विधान परिषद यानी state legislative assembly, state legislative council, governor यानी राज्यपाल, उन सब के बारे में दिया। और पार्ट नंबर ट्वेंटी में याद रखिएगा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बारे में दिया, जो हम संविधान में संशोधन करते हैं उसके बारे में दिया है। और ये कौन सा आर्टिकल डील करता है इसमें, आर्टिकल नंबर थ्री सिक्सटी एट अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ बात करता है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की। और ये हमने कहाँ से लिया है, साउथ अफ्रीका के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है।
ठीक, अगले सवाल पे बढ़ते हैं। The feature of Indian constitution procedure established by law has been borrowed from. कानून द्वारा स्थापित भारतीय संविधान प्रक्रिया की विशेषता कहाँ से उधार लिया गया है? प्रोसीजर स्टैब्लिश बाय लॉ होता क्या है? तो अगर आपने आर्टिकल 21 पढ़ा हो कभी, ठीक है, अनुच्छेद 21, तो ये आपको इतना तो पता होगा ये बात करता है राइट टू लाइफ की बात करता है। लेकिन अगर हम पूरे इसको पढ़ें ध्यान से तो ये हमें बोलता है कि, मैं लिख नहीं रहा हूँ, ठीक है, मैं बस बता रहा हूँ कि no person shall be deprived of life, of his life और personal liberty except under procedure established by law. इसका मतलब क्या होता है ये भी समझ लो। इसका मतलब होता है कि किसी का भी आर्टिकल 21 को रिस्ट्रिक्ट नहीं किया जा सकता है as procedure establish by law, यानी कि कोई भी चीज़ को किया जा सकता है अगर आपका प्रोसीजर स्टैब्लिश बाय लॉ है। मतलब कि लॉ कैसे बनता है? जब कोई भी बिल लोकसभा से राज्यसभा से दोनों से पास होता है और उसको प्रेसिडेंट से एसेंट मिलती है, इसी पूरे प्रोसीजर को हम बोलते हैं प्रोसीजर स्टैब्लिश बाय लॉ। तो ये जब सुप्रीम कोर्ट यानी कि जो हमारी जुडिशरी न्यायपालिका वो इस चीज़ को वैलिडेट करती है, जब भी कोई कानून को देखती है तो वो ये देखती है, जब कोई चैलेंज कोई करता है ना, को, को, कोई ना कोई तो किसी ना किसी केस को किसी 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 ना किसी लॉ को चैलेंज करता ही रहता है, है ना। तो सुप्रीम कोर्ट या फिर हाई कोर्ट ये देखता है कि क्या उसको प्रोसीजर स्टैब्लिश बाय लॉ नहीं उसी प्रोसीजर से बनाया गया था। तो ये चीज़ होती है प्रोसीजर स्टैब्लिश बाय लॉ, और ये है एक जापानीज जापानीज आपका ये कॉन्सेप्ट है, तो जापानी कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है। और इसी की तरह इसे या फिर इसके अपोजिट एक होता है ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ। याद रखिएगा ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं पे भी मेंशन्ड नहीं है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट या फिर हाई कोर्ट कुछ केसेस में इसके बारे में जिक्र करता रहता है कि ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ को भी फॉलो किया जाना चाहिए, यानी कि आप सही इंटेंशंस के साथ लॉ बनाओ, सही नीयत के साथ लॉ बनाओ। वो तो ठीक है कि तुमने लोकसभा से पास किया, राज्यसभा से प्रेसिडेंट को असेंट मिल गई, लेकिन इस चीज़ का भी याद रखो कि जो तुम लॉ बना रहे हो that should be due and just. ऐसा नहीं हो कि वो अनजस्टिस कर रहा है किसी के साथ। और ये जो कॉन्सेप्ट है याद रखना, ये अमेरिकन कॉन्सेप्ट है ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ। ठीक, अब यहाँ पे हम देख लेते हैं कुछ चीज़ें जो हमने कॉन्स्टिट्यूशन में अपने बोरो किए हैं डिफरेंट कंट्रीज से। ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से क्या बोरो किया है, जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है उसको बोरो किया है, ठीक है, रूल ऑफ लॉ को बोरो किया है, लॉ मेकिंग प्रोसीजर, एकल नागरिकता जो भी मैं बता रहा था, सिंगल सिटीजनशिप। बस आपको इतना याद रखना, parliamentary form of government, single citizenship और जो पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस हैं, जो विशेष अधिकार प्राप्त है हमारे सांसदों को, वो बस खत्म। ज़्यादा ये सब इंस्टीट्यूशन ऑफ स्पीकर ये सब नहीं याद रखना, ठीक है। अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से हमने मौलिक अधिकार लिए हैं और जो जुडिशियल सिस्टम, जैसे जो हमारी न्यायपालिका है वो स्वतंत्र है, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी जो हमने कहाँ से लिया है, ये हम लोगों ने लिया है यूएसए कॉन्स्टिट्यूशन से, ठीक है। फिर अगर हम बात करें कैनेडियन कॉन्स्टिट्यूशन से क्या लिया है, तो कनाडा कॉन्स्टिट्यूशन से लिया federal system with a strong central authority, यानी कि federation with a strong सेंटर, अब इसका मतलब क्या भी समझाता हूँ, ठीक है। रेजिडुअल पावर्स लिए और सेंटर स्टेट रिलेशन। देखो फेडरेशन वो होता है जहाँ पे सेंटर और स्टेट के बीच में इक्वल पावर का डिवीजन होता है, लेकिन आपको ही पता है हमारे भारत में कि राज्यों के पास पावर तो है, बिल्कुल है, लेकिन ज़्यादा पावर किसके पास है, केंद्र के पास। तो उसी वो ये चीज़ हमने कनाडा कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। और जो रेजिडुअल पावर, रेजिडुअल पावर मतलब कि जैसे कि अभी मैंने बताया था कि सेंटर लॉ बनाता है किस मैटर पे, जो सेंट्रल लिस्ट के जो सब्जेक्ट्स हैं स्टेट बनाता है स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट पे, कॉन्करेंट वाले जितने भी लिस्ट में सब्जेक्ट है उस पर दोनों बना सकता है, लेकिन अगर सेंटर ने बना दिया तो वो प्रिवेल करेगा, वो ऊपर रहेगा। कुछ मान लो कभी कोई ऐसी चीज़ आ, आ जाती है जो तीनों लिस्ट में मेंशन नहीं है तो उसको हम रेजिडुअरी लिस्ट बोलते हैं, और उसमें लॉ बनाने का जो पावर होता है वो सेंटर के पास होता है। तो याद रखना जो रेजिडुअरी पावर होते हैं वो केंद्र के पास होते हैं। और याद रखना कि जो अपॉइंटमेंट ऑफ गवर्नर है या जो जो हमारे राज्यपाल की नियुक्ति करता है राष्ट्रपति हर राज्य में, वो भी हमने कनाडा कॉन्स्टिट्यूशन से लिया। ऑफिस ऑफ जो गवर्नर है ना, ऑफिस ऑफ गवर्नर, वो हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935 से लिया, जिसका डिस्कशन अभी हमने किया है। लेकिन जो गवर्नर की नियुक्ति होती है वो हमने लिया है कनाडा से। और याद रखिएगा जो हमारा ज़्यादातर कॉन्स्टिट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशन का तकरीबन 40% से ज़्यादा हिस्सा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से ही आता है। आयरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से हमने लिया है डीपीएसपी, यानी कि directive principle of state policy, और election of president of India. तो जो प्रेसिडेंट का पूरा इलेक्शन सिस्टम होता है, जहाँ पे मैंने आपको कल बताया था किस तरह का हमारा प्रेसिडेंट का इलेक्शन होता है, इनडायरेक्ट तरीके से हमारा प्रेसिडेंट इलेक्ट होता है, है ना, जो कि हमारा हेड ऑफ द स्टेट भी होता है। तो ये जब कोई प्रेसिडेंट पे क्वेश्चन आएगा तो हम सारी चीज़ें उस पर से उस पर डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। और proportional representation plus single transferable vote, कल मैंने सब कुछ आपको बताया था, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलियन कॉन्स्टिट्यूशन से क्या लिया, ऑस्ट्रेलिया से हमने समवर्ती सूची ली, कॉन्करेंट लिस्ट लिया, ये सब आपको नहीं याद रखना है। वेमार कॉन्स्टिट्यूशन जो जर्मनी का, ये वेमार कॉन्स्टिट्यूशन कहाँ का है, जर्मनी का, याद रखिएगा। तो यहाँ से हमने क्या लिया है, यहाँ से हमने ये गलत लिखा हुआ है, यहाँ पे जो इमरजेंसी प्रोविजंस है वो हमने यहाँ से लिया है, कहाँ से, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935 से, ठीक है। जो वेमार कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है वो है कि इमरजेंसी के टाइम पे जो हमारे फंडामेंटल राइट सस्पेंड हो जाते हैं, याद रखिएगा कि जो हमारे फंडामेंटल राइट है, मौलिक अधिकार जो सस्पेंड हो जाते हैं नेशनल इमरजेंसी, जब राष्ट्रीय आपातकाल लगता है तो उसको हम बोलते हैं, वो चीज़ हमने लिया है जर्मनी के कॉन्स्टिट्यूशन से, ठीक है। और साउथ अफ्रीका से जो हम अपने संविधान में संशोधन करते हैं वो साउथ अफ्रीका से लिया है, ठीक। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Who among the following was deported for subversion in 1907 without trial to Mandalay in Burma? किसको मांडले बर्मा जेल में भेज दिया भेज दिया गया था 1907 में बिना किसी ट्रायल के? वो थे आपके, मैं हिंट देता हूँ, ठीक है, आपको पूरा हिंट देता हूँ कि ये जो है पंजाब केसरी के नाम से जाने जाते थे, ठीक है, ये पंजाब केसरी के नाम से जाने जाते थे। और इन्होंने आपका एक लीग थी, या फिर कल मैंने इनके बारे में बताया था कि इन्होंने All India Trade Union Congress की स्थापना की थी और All India Trade Union Congress के पहले प्रेसिडेंट भी बने थे 1920 में। और इन्होंने एक सर्वेंट्स ऑफ पीपल सोसाइटी, ठीक है, सर्वेंट्स ऑफ पीपल सोसाइटी नामक एक ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना करी थी 1921 में। और ये आर्य समाज के साथ भी जुड़े थे, आर्य समाज के साथ। ये थे लाला लाजपत राय, जिनकी जो डेथ है वो कैसे हुई थी? एंटी साइमन कमीशन जो प्रोटेस्ट कर रहे थे तब इनकी डेथ हुई थी लाठी चार्ज से। और वो किसने मारा था इनको लाठी वगैरह जिसकी डेथ, जिसकी वजह से डेथ हुई थी? स्कॉट, जेम्स स्कॉट। बदला लेने के लिए गलती से मार किसको दिया था भगत सिंह जी ने? सॉन्डर्स को मार दिया था गलती से, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है question number 13, first Indian women to win 2 Olympic medal. दो ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो ये हमारी कौन, ये खेलती हैं बैडमिंटन और ये है आपकी पीवी सिंधु, ठीक है। एकमात्र फीमेल है इंडिया से जिन्होंने दो ओलंपिक मेडल जीते हैं। एक तो जो आपका रियो ब्राज़ील में जो ओलंपिक्स हुआ था उसमें इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था कैरोलिना मारिन को हरा के, ठीक है। और जो अभी लेटेस्ट में टोक्यो ओलंपिक हुआ था 2000, आपको पता ही है 2016 में हुआ था, ये 2022 में हुआ था ड्यू टू, सॉरी 2021 में हुआ था ड्यू टू कोविड, ठीक है। और अब इनकी बात आई है टू ओलंपिक मेडल की, फर्स्ट इंडियन वेमेन। तो फर्स्ट इंडियन वेमेन कौन थी जिन्होंने मेडल जीता था ओलंपिक में, बताइए। First Indian women to, uh, first Indian women to win medal in Olympics, ठीक है, टू विन ओलंपिक मेडल, पहला कोई ओलंपिक मेडल जीतने वाली कौन थी, ठीक है, ये आपको बताना है। इसके बाद आपको ये बताना है कि who was the first Indian women, first Indian women to win, uh, gold, ठीक है, गोल्ड इन एशियन गेम्स, ठीक है, एशियन गेम्स में गोल्ड जीतने वाली पहली कौन थी, ये आपको बताना है। तो first Indian women to win gold in Commonwealth Games, ये आपको बताना है। और first Indian women, first Indian women to climb Mount Everest, first Indian women to climb Mount Everest twice, दो बार। First Indian women to cross, ठीक है, टू क्रॉस इंग्लिश चैनल, ये आपको बताना है। और फर्स्ट इंडियन वुमेन जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, जज of supreme court and first Indian women जज ऑफ हाई कोर्ट, सब वेमेन है। First Indian women to win Olympic medal was Karnam Malleswari, इसको अलग कलर से कर लेते हैं, कर्णम मल्लेश्वरी, ठीक है। किस स्पोर्ट्स में जीता था आपको ये बताना है, ठीक है, किस स्पोर्ट्स में जीता था। मैं आपको हिंट देता हूँ बस कि इसी स्पोर्ट्स में पिछले वाले ओलंपिक्स में हमारी मीराबाई चानू जी जो हैं वो सिल्वर मेडल लेके आई थी भारत के लिए, ठीक है। आपको बताना वो कौन सा स्पोर्ट्स था। और ये जो है <laughs> ठीक, और ये, ये याद रखना कि ये आपकी जो सिडनी में ओलंपिक हुआ था उसमें लेके आई थी, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, सिडनी में ओलंपिक्स हुए थे। गोल्ड एशियन गेम्स में जो पहली लाइन थी वो थी आपकी कमलजीत संधू, कमलजीत संधू एथलीट थी ये, ठीक है, 400 मीटर की रेस में लेके आई थी गोल्ड मेडल, पहली इंडियन वुमेन, ठीक है। First Indian women to win gold in Commonwealth Games ये थी आपकी रूपा, उन्नी कृष्णन, रूपा उन्नी कृष्णन। और याद रखना अभी तक कोई भी फीमेल ओलंपिक में गोल्ड मेडल नहीं लाई है। अभी तक भारत के इंडिविजुअल कैटेगरी में सिर्फ दो ही गोल्ड मेडल आए हैं, वो एक है अभिनव बिंद्रा और दूसरा अभी लेटेस्ट में नीरज चोपड़ा लेके आए। अभी विमेन कोई नहीं लेके आ पाई है, ठीक है। और पहली इंडियन विमेन आपको बताना है, फर्स्ट इंडियन विमेन जिन्होंने बैडमिंटन में इंडिया को मेडल दिलाया था, बताइए जरा, बैडमिंटन में इंडिया को मेडल दिलाया था। तो फर्स्ट माउंट एवरेस्ट क्लाइंब करने वाली कौन थी? बछेंद्री पाल थी, ठीक है, बछेंद्री पाल। दो बार चढ़ने वाली आपकी संतोष यादव थी, ठीक है, ये क्या आज ग्लिच आ रहा है आज, संतोष यादव थी। और first to cross English Channel ये थी आपकी आराती शाह, नॉट आरती शाह, आराती शाह, ठीक है। और फर्स्ट वुमेन जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट थी फातिमा बीवी, ठीक है, फातिमा बीवी। और फर्स्ट वुमेन जज ऑफ हाई कोर्ट थी आपकी लीला सेठ, दिल्ली हाई कोर्ट की। और बैडमिंटन में पहला मेडल लाने वाली थी हमारी साइना नेहवाल, जो ब्रॉन्ज मेडल लेके आई थी, ठीक है, साइना नेहवाल। क्लियर। ये क्वेश्चन आपके लिए कि first Indian women governor India की कौन थी? Gol Gumbaz in Karnataka is a tomb of, जो गोल गुम्बज है ये किसका टूम है, किसका मकबरा है? तो याद रखिएगा ये आदिल शाह का मकबरा है, ठीक है, आदिल शाह, आदिल शाही डायनेस्टी से बिलोंग करता था, आदिल शाह का है ये। और ये याद रखिएगा कि इसका आर्किटेक्ट कौन था, क्योंकि ये भी SSC CGL, मुझे याद है SSC CGL 2017 में क्वेश्चन पूछा गया था कि इसका आर्किटेक्ट कौन है। तो याद रखना इसका आर्किटेक्ट है याकूत ऑफ दाबूल, ठीक है, इसका आर्किटेक्ट था याकूत ऑफ दाबूल, मतलब इसने पूरा आर्किटेक्चरी वगैरह सब किया था, ठीक है। अब यहाँ पे आपको ये भी पता होना चाहिए कि भाई एक आपका बीबी का मकबरा है, ये किसने बनवाया था, ठीक है। और ये याद रखना इसके रिगार्डिंग कि ये सबसे बड़ा जो है ये गुंबद है, ठीक है, ये जो आपका गोल गुंबद है ये सबसे बड़ा गुंबद है भारत का और विश्व का पांचवा सबसे बड़ा गुंबद है, ठीक है। बीबी का मकबरा ये किसने बनवाया था और कहाँ पे है? तो बीबी का मकबरा भाई कहाँ पे? ये औरंगाबाद महाराष्ट्र में, और इसको बनाया था औरंगज़ेब का जो लड़का था अजीम शाह ने अपनी मम्मी के लिए बनवाया था। क्या था इसकी मम्मी का नाम, यानी कि औरंगज़ेब की वाइफ दिलरास बानू बेगम, इनके लिए बनवाया था। थोड़ा ताजमहल टाइप ही लगता है, है ना, बीबी का मकबरा। और कुछ आपको मकबरे पता होना चाहिए, जैसे कि बाबर का मकबरा कहाँ पे है, हुमायूं का मकबरा कहाँ पे है, ठीक है, और अकबर का मकबरा कहाँ पे है, जहांगीर का कहाँ पे है, ठीक है, जहांगीर का। तो भाई बाबर का कहाँ पे है? बाबर का है काबुल अफ़गानिस्तान में। हुमायूं कहाँ है? नई दिल्ली में है। अकबर का कहाँ है? आगरा में है, फतेहपुर सीकरी में, ठीक है, ए से अकबर और ए से आगरा में है। जहांगीर का कहाँ पे है? ये पाकिस्तान में है। और हुमायूं को किसने हराया था? हुमायूं को हराया था शेर शाह सूरी ने। इसका मकबरा कहाँ पे? याद रखना शेर शाह सूरी का मकबरा है सासाराम बिहार में, ठीक है, सासाराम बिहार।
जरा ये बताना है आपको, हुमायूं ने इसको आ, मतलब शेर शाह सूरी ने हुमायूं को किस बैटल में, दो बैटल थे जिनमें हराया था, बैक टू बैक हुई थे 1539 1540 में, उन बैटल का नाम क्या था वो आपको बताना है। Which British archaeologist recognized the, in the 1940s that it was necessary to follow the stratigraphy of the mound rather than mechanically excavate it along a uniform horizontal line? किसने ये चीज़ बोली थी ये आपसे पूछा है, ठीक है। तो ये बोला था मार्टिन व्हीलर ने, ठीक है, फिर मार्टिन आर ई एम व्हीलर, ठीक है, मार्टिन व्हीलर। इसके रिगार्डिंग हम लोग पहले चीज़ें देख चुके हैं कि फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी किसको बोलते हैं, ठीक है, फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी ये बोलते हैं किसको, ये हम बोलते हैं अलेक्जेंडर कनिंघम को, ठीक है। और किसने, ठीक है, ज़रा देखते हैं कितना आप लोग रिवाइज कर रहे हैं, किसने, कौन रिस्पॉन्सिबल था या फिर उस समय कौन सा डायरेक्टर जनरल था आपका Indian archaeological survey of India का, जिसने कि इंडस वैली सिविलाइजेशन का एक्सकवेशन स्टार्ट करवाया था, जिसकी वजह से हमें दो इंपॉर्टेंट साइट्स हड़प्पा और मोहनजोदारो मिल पाई थी। बताइए वो कौन था general archaeological survey of India का, जिसका नाम एम से चालू होता है, बताइए। अगले क्वेश्चन पे आते हैं 16, which committee demanded the bill of rights in 1928? किस कमेटी ने बिल ऑफ राइट्स की सिफारिश की 1928 में? अब यहाँ पे आ, तो ऑप्शंस नहीं है, लेकिन जब ऑप्शंस होंगे तो थोड़ा सा और आसान हो जाता है क्वेश्चन इस तरह से, बिकॉज 1928 में हमें ये पता है कि नेहरू, जो जवाहरलाल नेहरू के पिताजी थे मोतीलाल नेहरू, वो अपनी एक रिपोर्ट लेके आए थे जिसको हम बोलते हैं नेहरू रिपोर्ट। क्यों लेके आए थे? साइमन कमीशन आया था भारत 1928 में, ठीक है, कब आया था? 1928 में। ये कितने मेंबर्ड कमीशन था? 7 मेंबर्ड कमीशन था, इसमें टोटल 7 लोग थे, सातों के सात अंग्रेज थे, इसी वजह से इसको वाइट कमीशन बोला गया और इसी वजह से इसका जो है प्रोटेस्ट भी, विरोध भी काफ़ी ज़्यादा हुआ, ठीक है। तो इसके <clears throat> इसके अपोज में, और एक्चुअल में साइमन कमीशन लाया क्यों गया था, अभी मैंने आपको बताया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के बारे में, तो इसमें प्रोविजन था कि 10 साल बाद एक कमीशन बनाया जाएगा जो ये देखेगा कि भाई 1919 का जो एक्ट है उसने ग्राउंड लेवल पे कितना काम किया, ठीक है। तो 10 साल तो नहीं, लेकिन हाँ नौ साल, सॉरी आठ साल बाद ही इस कमीशन का गठन कर दिया गया 1927 में, और 1928 में ये भारत आया कि भाई इंडिया में और क्या क्या रिफॉर्म्स हमें लाने चाहिए। सब चिढ़ गए कि इंडियन, इंडिया के लिए रिफॉर्म्स ला रहे हो और इंडिया, इंडियन ही कोई तुम, तुमने नहीं रख रखा है, इंडियन से तो पूछो किस तरह का रिफॉर्म चाहिए या फिर अपने मन से करोगे। तो उसके अपोज में नेहरू रिपोर्ट लाई है। इसके अपोज में मुस्लिम लीग को भी कुछ करना था तो वो अपने दिल्ली प्रपोजल्स लेके आई। क्या लेके आई? दिल्ली प्रपोजल्स लेके आई। और जिन्ना कैसे शांत बैठता, जिन्ना ने अपने 14 पॉइंट लेके आया, ठीक है, जिनको बोलते हैं जिन्नास 14 पॉइंट्स, ठीक। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। As of 10 April 2022 how many states have a bicameral legislature? 10 अप्रैल 2022 तक कितने राज्यों में द्विसदनीय विधायिका है? द्विसदनीय विधायिका क्या होती है? देखो, जैसे कि हमारा पार्लियामेंट सेंटर लेवल पे लोकसभा होता है, राज्यसभा होता है, होता है, ऐसे कुछ राज्यों में लेजिस्लेटिव असेंबली होती है और कुछ लेजिस्लेटिव काउंसिल भी होती है। देखो, लेजिस्लेटिव असेंबली यानी विधानसभा हर राज्य में है। जितने भी हमारे कितने हैं भारत में राज्य, 28 राज्य हैं भारत में, और कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, 8 यूनियन टेरिटरीज हैं।
है ना। सारे राज्यों में आपको देखने को मिलेगा लेजिस्लेटिव असेंबली, जिसको हम कि lower house of state legislature बोलते हैं। जैसे लोअर हाउस ऑफ पार्लियामेंट क्या बोलते हैं, लोकसभा, वैसे लोअर हाउस होता है निचला सदन लेजिस्लेटिव असेंबली। सिर्फ छः राज्य ऐसे हैं जहाँ पे हमें बाई लेजिस्लेटिव काउंसिल भी देखने को मिलती है, और जहाँ पे लेजिस्लेटिव काउंसिल हो जाती है वहाँ पे इसको हम बोल देते हैं द्विसदनीय विधानमंडल। इन छह राज्यों को याद कैसे रखना है? कबूतम से याद रखना है। कैसे? कबूतम, ठीक है। पहले सात हुआ करते थे, लेकिन जम्मू कश्मीर का जो लेजिस्लेटिव काउंसिल था उसको एबॉलिश कर दिया गया था 2019 में, तो इसके बाद अब छः ही राज्य हैं। के से है हमारा कर्नाटका, ए से है हमारा आंध्रा, बी से है हमारा बिहार, यू से उत्तर प्रदेश यानी यूपी, टी से तमिलनाडु नहीं है, ध्यान रखना, तेलंगाना है, और एम से है महाराष्ट्र। ठीक, एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ, ये लेजिस्लेटिव काउंसिल कौन क्रिएट करता है? तो याद रखना, चाहे वो क्रिएट की बात आए या फिर एबॉलिश करने की बात आए, ख़त्म करने की बात आए, जैसे कि अभी जम्मू कश्मीर में ख़त्म किया गया, और यहाँ कहीं से भी ख़त्म किया जा सकता है, ये पार्लियामेंट कर सकता है, देश का सांसद, इसमें राज्य का कोई रोल नहीं है, करेगा पार्लियामेंट। तो पार्लियामेंट कल को चाहे तो किसी भी स्टेट से उसका लेजिस्लेटिव काउंसिल छीन सकता है, और ये वो सिर्फ और सिर्फ साधारण बहुमत यानी सिंपल मेजॉरिटी से कर सकता है, साधारण बहुमत से ही कर सकता है। और लेजिस्लेटिव काउंसिल क्यों सिर्फ इन्हीं अच्छे राज्यों में, भाई जहाँ पे लगता है कि ज़्यादा काम है, जैसे यूपी वगैरह में इतना बड़ा राज्य है तो बहुत सारा ज़्यादा काम होता है, सिर्फ लेजिस्लेटिव असेंबली के संभले तो संभलेगा नहीं, संभाले संभलेगा नहीं, तो इस वजह से लेजिस्लेटिव काउंसिल भी क्रिएट कर देते हैं, ठीक है। और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि लेजिस्लेटिव काउंसिल में लोग चुन के कैसे जाते हैं। तो लेजिस्लेटिव काउंसिल में एक बटे तिहाई सदस्य, एक तिहाई सदस्य लोकल बॉडीज़ जैसे कि जो म्यूनिसिपैलिटीज़ हैं वो लोग चुन के भेजते हैं, एक तिहाई सदस्य राज्य की विधानसभा होती है वो चुन के भेजती है, एक बटे बारह सदस्य जो ग्रेजुएट होते हैं, जो एटलीस्ट तीन साल के जो ग्रेजुएट होते हैं वो चुन के भेजते हैं, एक बटे बारह जो होते हैं वो टीचर्स भेजते हैं, और जो बाकी होते हैं एक बटा छः उनको नॉमिनेट करता है गवर्नर। उनको कौन नॉमिनेट करता है? नामित करता है राज्यपाल, ठीक। और लेजिस्लेटिव काउंसिल राज्यसभा की तरह आपका परमानेंट हाउस ही होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी अगला क्वेश्चन है, who wrote Natyashastra referring to Indian music? भारतीय संगीत का उल्लेख करते हुए नाट्यशास्त्र किसने लिखा था? तो नाट्यशास्त्र लिखा था, याद रखिएगा, भरत मुनि ने। किसने लिखा था? भरत मुनि। और भरत मुनि ने कब लिखा था? ये तकरीबन टू हंड्रेड बी सी के अराउंड इन्होंने ही लिखा था, ठीक है। और ये याद रखना कि इनको father of Indian theatrical art के नाम से जाना जाता है, father of इंडियन थिएट्रिकल आर्ट के नाम से जाना जाता है। और इन इसको ये जो उन्होंने नाट्यशास्त्र लिखा था इसको पांचवें फिफ्थ वेद के नाम से बोलते हैं, पांचवें वेद के नाम से भी इसको जाना जाता है। हमारे बाकी के चार वेद कौन से हैं? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, ठीक है। और अथर्ववेद से मुझे एक चीज़ और याद आती है, अभी मैंने महाजनपद के बारे में तुम्हें पढ़ाया था, तो उसमें से जो मगध है ना, मगध का मेंशन है अर्थवेद में, ठीक है। चलो वेद जब आएंगे तो उसके बारे में डिटेल में पढ़ लेंगे, अभी इस पर फोकस रखते हैं। और एक और याद रखना, एक थी अभिन, एक सेकेंड, अभिनय शर्मा नहीं, <laughs> अभिनय दर्पण, ठीक है, अभिनय दर्पण ये किसने लिखी है? तो अभिनय दर्पण याद रखना नंदीकेश्वर, ठीक है, नंदीकेश्वर ने जो है ये लिखी है अभिनय दर्पण। जिस तरह नाट्यशास्त्र लिखा भरत मुनि ने, वैसे अभिनय दर्पण नंदीकेश्वर जी ने लिखा, ठीक। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which of the following regions related to iron ore minerals is located in the state of Odisha? Odisha में इनमें से कौन सा आयरन ओर की मिनरल है? तो बताओ, अगर तुमने कल की क्लास देखी होगी तो इस क्वेश्चन का आंसर तुरंत आराम से दे सकते हो कि नहीं। इस क्वेश्चन का आंसर था मयूरभंज। कल बताए थे आपको आयरन ओर की, हमने मैंने आपको कुछ बताई थी जगह, एक तो मैंने आपको बताया था बैलाडिला, ठीक है, बैलाडिला के बारे में बताया था, आयरन ओर जो माइंस होती हैं, और मैंने आपको मयूरभंज के बारे में बताया था। मयूरभंज आपका कहाँ पे है? उड़ीसा में है। और जो बैलाडिला माइंस हैं वो कहाँ देखने को मिलती हैं? छत्तीसगढ़ में देखने को मिलती हैं। ऐसे ही आपकी कुछ और माइंस हैं जैसे कि जजांग, ठीक है, जजांग रुंगटा, ठीक है, जजांग रुंगटा नोट कर लो। और आपकी एक है बैडा ब्लॉक, ठीक है, या फिर बालदा ब्लॉक इसको बोलते हैं, ठीक है, बालदा ब्लॉक, और एक है जोड़ा, ठीक है। ये तीनों की तीनों माइंस हैं उड़ीसा में ही पड़ती हैं, ठीक है। जजांग रुंगटा, बल्डा ब्लॉक और जोड़ा, ये तीनों उड़ीसा में। और मैंने आपको कल ही ये चीज़ पढ़ाई थी, जैसे कि कॉपर की माइंस, कॉपर की एक राजस्थान में याद करो और एक आपका याद करो मध्य प्रदेश में। तो कॉपर का एक है आपका खेतरी माइंस जो कि आपका राजस्थान में, और एक है मलजखंड, ठीक है। मलजखंड कहाँ पे है? ये मध्य प्रदेश में है, ठीक है, एमपी में है। और मैंने आपको बॉक्साइट की भी और बताई थी, यहाँ जगह है, हाँ जगह है, तो यहाँ पे मैंने आपको बॉक्साइट की भी बताई थी। बॉक्साइट किसकी ओर होती है? एल्यूमिनियम की, ये मैंने आपको बताया था। और ये बताया था कोरापुट, ठीक है। मैं बार बार इस चीज़ को रिपीट नहीं करूँगा क्योंकि दूसरी बार इस वजह से बस मैं रिपीट कर रहा हूँ, ठीक है। कालाहांडी, कोरापुट, कालाहांडी और आपका ये कहाँ पे दोनों, ये उड़ीसा में है। और आपकी एक है मैकाल हिल्स, ठीक है, मैकाल हिल्स, और एक है सिंहभूम, ठीक है, सिंहभूम, मैकाल हिल्स है मध्य प्रदेश में और सिंहभूम है झारखंड में, ठीक। आते हैं आखिरी क्वेश्चन की ओर। और हाँ, और भी कुछ पढ़ाया था, याद करो गोल्ड की माइंस, गोल्ड की क्या क्या बताई थी, केजीएफ, याद करो कोलार गोल्ड फील्ड बताई थी, कोलार, ठीक है, कहाँ पे? कर्नाटक में है ना, कर्नाटक, कर्नाटक में, और हुट्टी गोल्ड माइंस बताई थी, वो भी कहाँ है? कर्नाटक में। और एक और बताई थी, वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, गोल्ड। अगले और आखिरी सवाल पे आते हैं, the very first cricket test match was played on. तो जो सबसे पहला टेस्ट क्रिकेट मैच है वो कब खेला गया था? पहला क्रिकेट टेस्ट मैच की बात हो रही है, तो याद रखिएगा ये खेला गया था 15 मार्च 1877 में, 1877 में। किसके बीच में खेला गया था ये? इंग्लैंड वर्सेस ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, इंग्लैंड वर्सेस ऑस्ट्रेलिया में खेला गया था, ठीक है। और इसके रिगार्डिंग आपको और क्या पता होना चाहिए कि भाई पहले वनडे कब खेला गया था, पहला टी ट्वेंटी कब खेला गया था, आगे है क्या नहीं, चलो, तो पहला वनडे कब खेला गया था, पहला टी ट्वेंटी कब खेला गया था और पहला वर्ल्ड कप कब खेला गया था। तो पहला वनडे आप याद रखिएगा 1971 में खेला गया था, 1971 में। किसके बीच में? ये भी सेम इंग्लैंड वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच में खेला गया था। ये खेला गया था आपका मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड, जो कहाँ पे पड़ता है बताएंगे आप, मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड किस कंट्री में पड़ता है? जहाँ पे क्या मैं आपको बता सकता हूँ, जहाँ पे आपको देखने को मिलता है गिब्सन डेजर्ट, इसी कंट्री में आपको गिब्सन डेजर्ट भी देखने को मिलता है, ठीक है। तो टी ट्वेंटी, पहला टी ट्वेंटी मैच खेला गया था 2005 में इंग्लैंड वर्सेस न्यूजीलैंड के बीच में, ठीक है, इंग्लैंड वर्सेस न्यूजीलैंड, ये खेला गया था ईडन पार्क, वेस्ट बंगाल नहीं, ईडन पार्क आपका ये ऑकलैंड न्यूजीलैंड में खेला गया था, ठीक है। और पहला वर्ल्ड कप याद रखिएगा ये खेला गया था 1975 में, 1975, जब वनडे आया था, इंट्रोड्यूस हुआ था, उसके 4 साल बाद ही 1975 में कहाँ खेला गया था? याद रखिएगा इंग्लैंड में खेला गया था। और इसको जीता किसने था? विनर था आपका वेस्ट इंडीज़, ठीक। और आपको क्या पता होना चाहिए भाई कि अभी लेटेस्ट विनर कौन है वर्ल्ड कप का? लेटेस्ट है आपका इंग्लैंड विनर है, है ना। सबसे ज़्यादा number of most number of time world cup किसने जीता है? ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। इंडिया ने कितनी बार जीता है? 2 बार। हमारे बेटे को भी एक बार जीतने का अवसर प्राप्त हुआ है। इस बार 2000, इसी साल 2023 में वर्ल्ड कप खेला जाएगा 2023 का, कहाँ पे? इंडिया में। आपको ये बताना है अगला जो वर्ल्ड कप होगा 2027 में वो कहाँ पे खेला जाएगा? तो ये अगला 2023 वाला नहीं, जो इसी साल होगा वो इंडिया में खेला जाएगा, ठीक है। चलिए।